Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम RRB PO CLERK के मेंस एग्जामिनेशन के लिए जनरल अवेयरनेस सेक्शन को किस तरह से पढ़ें, किस तरह से तैयार करें कि अच्छे से अच्छा स्कोर हम यहाँ पर अचीव कर सकें, इसी बारे में चर्चा करेंगे। तो देखिए, नोटिफिकेशन का सबका सबको इंतजार था, जो भी बैंकिंग एस्पिरेंट्स हैं, कि कब ये जल्दी से आए, और तैयारी का भी आपके पास अच्छा समय है। मेंस एग्जामिनेशन की मैं बात कर रहा हूँ। तो इसमें अगर हम देखें ऑफिस असिस्टेंट की, यानी कि जो क्लर्क लेवल की पोजीशन होती है, तो जनरल अवेयरनेस यहाँ पर नंबर ऑफ क्वेश्चंस 40 हैं और मैक्सिमम मार्क्स 40 हैं। ऑफिसर स्केल वन की बात करें तो जनरल अवेयरनेस यहाँ पर भी 40 मार्क्स के हैं, 40 ही क्वेश्चंस हैं। तो देखिए, पूरे वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा कि किस तरह से करंट अफेयर्स आपको पढ़ना है, हाल ही में जो बैंकिंग एग्जाम हुए हैं उनसे हमने क्या सीखा है, कहाँ पर हमने गलतियाँ की हैं, उसी चीज़ों को हम देखेंगे और आगे हम किस तरह से बढ़ेंगे ये देखेंगे। ठीक है, तो हर एस्पिरेंट्स को देखना चाहिए, उसको पता चलेगा कहाँ कहाँ मिस्टेक जनरली हो जाती है, पढ़ते हुए हम क्या-क्या चीज़ें छोड़ देते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर हम बात करें, देखिए, अगर हम बात करें एग्ज़ाम की, तो जो प्री एग्ज़ाम है इसका ये अगस्त महीने में संभावित है कि हो जाए और प्रस्तावित है कि हो जाए, संभावना है ऐसी। और ऑनलाइन एग्जामिनेशन की बात करें तो सितंबर में जो है हो सकता है, ऐसा इन्होंने कहा है। चलिए आगे इसी बारे में पढ़ेंगे कि करंट अफेयर्स की तैयारी कैसे करनी है। तो देखिए, करंट अफेयर्स सबसे पहले क्वेश्चन ये होता है कि करंट अफेयर्स की तैयारी हम कर रहे हैं तो कितने महीने का हम करंट अफेयर्स पढ़े रहे हैं एग्जाम के लिए। देखिए, यदि हम जैसे इन्होंने मेंस एग्जाम बताया सितंबर अक्टूबर, तो उससे अगर छः महीने पहले की बात करें तो मार्च अप्रैल से आपको स्टार्ट करना है। अब आप देख सकते हैं कि मार्च और अप्रैल महीने तो अभी गए हैं, है ना, और मई बिल्कुल लेटेस्ट हम अभी पढ़ कर आए हैं। तो ये बहुत अच्छा टाइम है कि आप अपने करंट अफेयर्स को अभी से शुरुआत करें और जब तक इसका मेंस एग्जाम हो जाएगा आपके करंट अफेयर्स बिल्कुल सटीक तरीके से अच्छी तरह से आपके जो है तैयार हो जाएंगे। दूसरी बात यह है कि आपको जो बैंक, बिजनेस, इंडस्ट्री, मार्केट से संबंधित करंट न्यूज़ होती है वो जुलाई, अगस्त, सितंबर इन तीन महीनों पर जो है ज़्यादा गौर करना है, क्योंकि जो भी बैंकिंग से संबंधित या फिर मार्केट संबंधित, इंडस्ट्री से संबंधित, बिजनेस से संबंधित, न्यूज़ से संबंधित जो करंट अफेयर्स आते हैं वो आपके एक दो महीने पुराने वाले ही आते हैं। तो जुलाई का आप पढ़ें, अगस्त का पढ़ें और सितंबर के आपको ये पढ़ने हैं। और बाकी करंट अफेयर्स जो जनरल हैं वो आपको छः महीने के पढ़ने हैं, लेकिन स्पेशल जो आपको ध्यान देना है वो इन पर देना है कि जुलाई, अगस्त, सितंबर के जो बैंकिंग संबंधित, बिजनेस संबंधित, इंडस्ट्री संबंधित, मार्केट संबंधित जो न्यूज़ है वे आपको ज़रूर पढ़नी है। बाकी जैसा मैंने आपको कहा कि यही सही टाइम है कि आप अभी से अपनी तैयारी शुरू करें। देखिए, अभी आपको जैसे मैंने कहा कि मार्च अप्रैल से आप शुरू कीजिए। अगर आप एक महीना लेकर चलें, एक महीने के करंट अफेयर्स आप पढ़िए, पिछले एक महीने के करंट अफेयर पढ़िए, मार्च के पढ़िए, अप्रैल के पढ़िए, महीने, अम, अ, मई के पढ़िए, तो अभी जून चल रहा है, तो आप हर एक महीने के करंट अफेयर्स को आप तीन से चार दिन दीजिए, जहाँ से भी आप पढ़ते हो। हाँ, एक चीज़ और मैं बताऊँगा, सोर्स क्या रहेगा वो आप सुन लीजिए। देखिए, आपको दो सोर्स फॉलो करने हैं, जिनमें कि पहला सोर्स आपका Current Affairs Funda रहना चाहिए, ऐसा मैं आपको कहूँगा यदि आपको अच्छा स्कोर करना है। क्योंकि कई बार बैंकिंग एग्जाम में ऐसा देखा गया कि जो हमारी डिटेल एक्सप्लेनेशन होता है उनसे ही बीच में जो पॉइंट्स होते हैं उनसे करंट अफेयर्स में आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। असाइनमेंट क्वेश्चन से कई बार देखे गए क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसलिए हमारे करंट अफेयर्स आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और दूसरा सोर्स आप कुछ भी फॉलो कर सकते हैं, दो दो सोर्स आप फॉलो कर सक कर, करना है और दूसरा सोर्स भी आपको अच्छा ही फॉलो करना है। Current Affairs Funda जैसा ही आपको दूसरा सोर्स भी अच्छा ही होना चाहिए, तो दो सोर्स आप ज़रूर फॉलो करें करंट अफेयर्स के लिए। अब आपके पास मान लीजिए दो पीडीएफ हो गई है, पीडीएफ ज़्यादा कलेक्ट नहीं करनी है, दो पीडीएफ हो गई हैं, एमसीक्यूज़ पढ़िए, और मैं तो ये कहूँगा आपको कि डिटेल एमसीक्यूज़ वाले जो क्वेश्चन होते हैं वो आपको पढ़ने हैं, डिटेल आपके पढ़ने ज़रूरी है। जो डिस्क्रिप्शन हो जाता है ना क्वेश्चन का, वो पढ़ना आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, केवल वन लाइनर से काम नहीं चलेगा। तो यही सही टाइम है कि आप अपनी तैयारी शुरू करें। अब देखिए मार्च, अप्रैल, मई, तो अगर आप दो सोर्स से पढ़ते हैं तो हर एक महीने को आप इस तरह से तैयार कीजिए। अभी कुछ मत कीजिए, अभी क्वांट रीजनिंग को थोड़ा साइड रखिए। अभी पहले आप अपना जो पिछले के तीन महीने गए हैं ना, इनको पूरा कीजिए और बिल्कुल जो प्रेजेंट चल रहा है इसमें आइए। प्रेजेंट चल रहा है मतलब जून चल रहा है, तो आप क्या कीजिए, मार्च, अप्रैल, मई, इन तीनों के करंट अफेयर्स को चार चार दिन दीजिए और चार चार दिन में आप दोनों ही सोर्सेज से करंट अफेयर्स अपने कंप्लीट कीजिए। आप आ जाएंगे जून में। अब जून में हमारी अगर आप देखें तो वीक वन हो चुका है, है ना, वीक टू स्टार्ट हो जाएगा। इन दोनों तक आप आ जाइए, वीक वन पूरा पढ़ लीजिए। अगर आपने कोर्स ले रखा है तो पीडीएफ आपको मिली जाती है, बाकी अगर आप वीडियोस से नोट्स बनाते हैं तो वो आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। आप आ जाइए बिल्कुल करंट में, अप टू डेट हो जाइए। अब यहाँ से आपको डेली चलना है, डेली चलना है कब तक, मेंस एग्जामिनेशन तक आपने डेली करंट अफेयर्स पढ़ने हैं। मान लीजिए इस बीच आपका कोई एग्जाम होता है, आपका मानिए एग्जाम संडे को है, तो आप सैटरडे या फ्राइडे को करंट अफेयर्स डेली सेशन आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं, दो सेशन आप स्किप कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप डेली करंट अफेयर्स में एक या दो दिन से ज़्यादा का गैप करेंगे तो वो जो कंटिन्यूटी है वो टूट जाती है, और करंट अफेयर्स में कंटिन्यूटी बहुत ज़रूरी है। मैं ऐसा मानता हूँ कि करंट अफेयर्स मंथली पढ़ने के बजाय यदि डेली पढ़े जाएँ तो माइंड ज़्यादा एक्टिव रहता है, ज़्यादा समझ में आता है। Daily current affairs, monthly current affairs पढ़ने का फ़ायदा तभी होता है जब आपने डेली पढ़े हो, एक रिवाइज हो जाता है। डेली पढ़िए, फिर वीकली भी एक बार आप जाइए, गो थ्रू होइए, फिर मंथली भी जाइए, देखिए आपके करंट अफेयर्स कैसे, कैसे आप, कैसे, कैसे आपको याद नहीं रहते। कई एस्पिरेंट्स कहते हैं कि भूल जाते हैं, नहीं भूलोगे आप जब आप इस तरह से पढ़ेंगे, डेली पढ़ेंगे, वीकली उसको रिवाइज करेंगे, फिर मंथली रिवाइज करेंगे।
और एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि अभी इनफ टाइम है, ऐसा ना हो कि बाद में आपको सितंबर अक्टूबर में जब आपका मेंस हो आपको ऐसा लगे कि टाइम तो कम है, क्योंकि अभी जब नोटिफिकेशन निकला है आपके पास पर्याप्त समय है तैयारी का, तो आप अच्छे से तैयारी कीजिए और डेली करंट अफेयर्स पढ़िए, जैसे कि मैंने आपको बताया है। यही सही टाइम है कि आप डेली करंट अफेयर्स में अपना जो है हैबिट बना लीजिए, हाँ मुझे डेली पढ़ने हैं। कोई आपका एग्जाम है उसकी तैयारी मैं मानता हूँ कि चाहिए होती है, इसके अलावा कोई और एग्जाम है बीच में पड़ जाए अगले महीने या किसी महीने, तो आप उसकी साइड बाई साइड करते रहिए। और, और आपको मैं एक बात और बताऊंगा, कभी भी करंट अफेयर्स के इस तरह की सीरीज़ ना देखें। हालांकि जो और चैनल्स हैं आप सभी तो जानते ही हैं करंट अफेयर्स का कौन क्या पढ़ाता है, तो मेरे हिसाब से देखिए सभी करंट अफेयर्स अच्छा पढ़ाते हैं। करंट अफेयर्स में ऐसा कुछ ये है कि सब कॉमन ही न्यूज़ रहती है। तो देखिए कभी भी आप करंट अफेयर्स को इस तरह से ना पढ़ें कि एक से डेढ़ घंटे की आप लेक्चर देख ही रहे हैं करंट अफेयर्स का, इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है। 20 से 25 मिनट के लेक्चर देखिए अगर आप देखते हैं, वरना आप लेक्चर छोड़िए पीडीएफ पढ़िए। अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, हमारे करंट अफेयर्स तो 20 से 25 मिनट होते हैं, इससे ज़्यादा नहीं होते। तो अगर आपका कोई एग्जाम भी है तो क्या आप डेली 20 मिनट नहीं निकाल सकते डेली करंट अफेयर्स के लिए? बिल्कुल निकाल सकते हैं, ठीक है। लेकिन वो उसमें मत पढ़िए, डेली आप एक से डेढ़ घंटे करंट अफेयर्स ही पढ़ रहे हैं, वीडियो ही देख रहे हैं, वो लाइव चैट चलती रहती है, उसमें बच्चे बोलते रहते हैं और टीचर भी बात करते रहते हैं, वो एक टाइम वेस्ट है। मैं साफ कहूँगा टाइम वेस्ट है वो बिल्कुल, ठीक है। आप क्या कीजिए, अगर आपको दूसरे सोर्स से पढ़ रहे हैं तो पीडीएफ ले लीजिए, वो आपके लिए काम करेगा। पर एक डेढ़ घंटे के वो लेक्चर्स आप मत देखिए, इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है। क्वेश्चन उसमें दस होते हैं और एक डेढ़ घंटे की वो क्लासेस होती हैं, ठीक है। तो आप अपने आप समझदार बनिए, अपने टाइम को मैनेज करिए, बहुत प्रीसियस होता है टाइम, हर एक सेकंड जो बीत गया वो फिर दोबारा वापस नहीं आता। चलिए आगे देखेंगे हमारा फोकस किस पर रहेगा। यही मैं आपको बताना चाहता था कि फोकस किस चीज़ पर रखना है। पहला फोकस रैंक और इंडेक्स पर रहेगा, रिपोर्ट हो गया है ना, तो इन पर आपका फोकस सबसे ज़्यादा रहेगा। पहली बात यह है कि भारत की रैंक क्या है और टॉप पोजीशन पर क्या है। टॉप में भी आपको टॉप फाइव ज़रूर जानने हैं। यदि किसी इंडेक्स में टॉप फाइव दिए हुए हैं तो टॉप फाइव आपको जरूर जानने हैं, क्योंकि ऑप्शंस इस तरह से बन जाते हैं कि कौन टॉप फाइव में या फिर कौन टॉप फोर में इंक्लूड नहीं है, ठीक है। दो चीज़ें हो गई, भारत की रैंक टॉप फाइव, टॉप फाइव में ही पहली पोजीशन आ जाएगी। तीसरा ये कि वो इंडेक्स किसके द्वारा जारी किया गया, और चौथा ये कि भारत अपने नेबर कंट्रीज़ में है ना, एशिया में या फिर इधर आपका साउथ ईस्ट में जो कंट्रीज़ हैं इनमें आपको ये देखना है कि भारत से आगे कौन सा देश है। कई कुछ इंडेक्स ऐसे आते हैं जिसमें भारत जो है काफ़ी नीचे रहता है और भारत से नीचे केवल अफगानिस्तान रहता है, तो ऐसा भी पूछ लेते हैं। नेबर कंट्रीज़ की मैं बात कर रहा हूँ, ऑप्शन बन जाते हैं कि भारत से नीचे कौन है इस रैंक में, तो अफगानिस्तान बन जाता है, है ना। कभी-कभी ऐसा रहता है भारत से ऊपर कौन सी कंट्री है, इकलौती कंट्री कौन है एशिया की जो भारत से ऊपर है इस इंडेक्स में, या फिर नेबर कंट्रीज़ में कौन-कौन है, इंडियन सब इंडियन सब कॉन्टिनेंट की जो कंट्रीज़ हैं वो, ठीक है। तो इस तरह से आपको पढ़ना है। तो ये तीन चार पॉइंट आपको याद रखने हैं। दूसरा ये अपॉइंटमेंट्स आपको पढ़नी है, नेशनल और इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट्स, काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है ये सेक्शन। अच्छा, खासकर कि वो इंटरनेशनल, मान लीजिए कोई प्रेसिडेंट चुना गया है, कहीं का प्राइम मिनिस्टर चुना गया है, तो उस देश के आप कंट्री करेंसी विशेष तौर पर ध्यान रखेंगे। स्पोर्ट्स देखने हैं आपको करंट इवेंट्स के क्या रिजल्ट हैं। स्पोर्ट्स काफ़ी कंफ्यूजिंग है, तो स्पोर्ट्स तो आप ज़रूर पढ़िएगा, बार बार पढ़िएगा तभी आपको याद रहेंगे। भारत ने कितने मेडल जीते हैं, कौन सा प्लेयर किससे संबंधित है, किसने गोल्ड मेडल जीता है, तो उसकी ये भी आप याद रखें कि वो किस देश, किस राज्य से है, भारत के किस राज्य से है, ठीक है, किसने गोल्ड जीता है, या फिर कोई पहला प्लेयर बना है भारत का जिसने मेडल जीता है किसी इवेंट में। फ्यूचर इवेंट्स क्या होने वाले हैं, फ्यूचर ओलंपिक्स या फिर कॉमनवेल्थ गेम्स, ठीक है, नए गेम्स कौन से जुड़े हैं किसी इवेंट में, ये आपको देखना है। बाकी नोबेल प्राइज़ आपको देखने हैं, ये पूछा जाता है। अवार्ड्स आपको देखने हैं। अवार्ड्स में आप ये याद रखेंगे प्राइज़ मनी अगर उसमें दी गई है, ये भी आप देखें कितना प्राइज़ मनी मिलती है उसको, ठीक है, ये बहुत ज़रूरी है कि कितना पैसा उसको मिलता है उस अवार्ड में, ये भी आपको जानना चाहिए। जीडीपी प्रोजेक्शन आप तभी देखेंगे लास्ट में, जब आपका एग्जाम हो रहा होगा ना, उससे एक हफ्ते पहले जो फाइनल जीडीपी प्रोजेक्शन होगा वो आप देखेंगे, क्योंकि ये तो बदलती रहती है, जो एजेंसीज हैं वो अपना बदलती रहती हैं। Target set by government of India, government of India ने कहा है कि हम ये टारगेट 2030 तक अचीव कर लेंगे, 2040 तक अचीव कर लेंगे, ये टारगेट महत्वपूर्ण है और हमारे Current Affairs में सब कवर रहता है टारगेट वाला तो खासकर, और ये पूछा भी जाता है। दूसरा है, अब कुछ बच्चों में ये कन्फ्यूज़न रहता है कि सर स्कीम इतनी सारी है कैसे पढ़ें, तो देखिए ऐसा है कि जो चीज़ आपको कन्फ्यूज़न लगती है ना, जैसे स्कीम है ये सबको ही कन्फ्यूजिंग रहती है क्योंकि इतनी सारी स्कीम्स हैं, तो आप ऐसा ना हो कि इसमें टाइम भी दे रहे हैं और समझ भी नहीं आ रही है। तो आप क्या करेंगे, जनवरी से लेके और अब तक की जितनी भी स्कीम्स को एक्सटेंड कर दिया गया है 2025-26 तक, 2024 तक, उन स्कीम्स को पढ़िए केवल, उनके बारे में डिटेल पढ़िए, कब लॉन्च हुई, कहाँ पर लॉन्च की गई थी, क्या बजट है, क्या एलिजिबिलिटी है, वो पढ़िए केवल जिनको एक्सटेंड कर दिया गया है। हमारे Current Affairs PDF में आपको मिल जाएगी कि कोई स्कीम है 2025-26 तक अप्रूव कर दी गई है, है ना, तो वो पढ़िए केवल आप। आरबीआई ग्रेड बी में भी देखा गया केवल वही स्कीम पूछी गई थी जिन्हें एक्सटेंड किया गया है, ये नहीं पूछा गया कब तक एक्सटेंड कर दी गई। आया था ऐसा भी क्वेश्चन एक स्कीम का कि कब तक एक्सटेंड कर दी गई है। साथ साथ कुछ स्कीम ये भी पूछी गई थी कि कब लॉन्च हुई या उसके प्रोविज़न पूछे गए, वो वही स्कीम थी जिन्हें एक्सटेंड कर दिया गया है हाल ही में। किसी स्कीम ने सात साल पूरे कर लिए, छः साल पूरे कर लिए, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर मोदी द्वारा किसी स्कीम के बारे में बोल दिया गया, तो इस तरह की स्कीम इंपॉर्टेंट रहेंगी। बुक्स एंड ऑथर, देखिए बुक्स एंड ऑथर देखा गया है कि लेटेस्ट तो नहीं पूछते हैं, पुराने पुराने बुक्स एंड ऑथर अब पूछने लगे हैं। तो मेरे हिसाब से अगर आपको अच्छा लगे तो पढ़ लीजिए, वरना एक क्वेश्चन बनेगा, बनेगा या नहीं बनेगा, तो इस पर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है बुक एंड ऑथर पर। अगर आ रहा है समझ में पढ़ लीजिए, जो लेटेस्ट जैसे रस्किन बॉन्ड की बुक होती हैं काफ़ी महत्वपूर्ण होती हैं, झुम्पा लाहिरी है उनकी बुक महत्वपूर्ण होती हैं, ठीक है, तो ये जो अगर लेटेस्ट बुक जारी करते हैं तो वो आपके लिए महत्वपूर्ण होती है, उन्हें आप पढ़ सकते हैं। बाकी है days and themes. Days and themes कैसे पढ़ेंगे? इतने सारे डेज एंड थीम्स होते हैं, तो मेंस एग्जामिनेशन से दो महीने पहले के या तीन महीने पहले के डेज एंड थीम्स आप देख लीजिएगा, खास करके दो महीने पहले के तो देख लीजिएगा, और एक महीने बाद के डेज देख लीजिएगा। मान लीजिए अक्टूबर के देख लिए आपने, केवल डेज डेज, थीम थीम नहीं देखेंगे, थीम तो कुछ के जारी होते हैं कुछ के नहीं होते हैं, लेकिन सितंबर और जुलाई, अगस्त, सितंबर इनके आप डेट्स भी देखेंगे और थीम्स भी देखेंगे, इतना इनफ रहेगा। आगे बात करें डिफेंस न्यूज़ आप देखेंगे, एक्सरसाइज कौन सी हुई है, उनका कौन सा एडिशन हुआ है, भारत और बांग्लादेश के बीच ये एक्सरसाइज, उसका ये वाला एडिशन था, कहाँ पर लॉन्च हुई, कहाँ पर हुई है एक्सरसाइज, ये आपको देखना है। डिफेंस मिनिस्ट्री ने किसके साथ एमओयू साइन किया है, है ना, डिफेंस सेक्टर में इसराइल के साथ किया है, या फिर कितने हेलीकॉप्टर्स के का ऑर्डर दिया है, किसको दिया है। डीआरडीओ संबंधित न्यूज़ आपको देखनी है। आरबीआई और नीति आयोग जब जब न्यूज़ में रहते हैं वो महत्वपूर्ण रहता है। नीति आयोग ने क्या लॉन्च किया है, नीति आयोग के कई सारे इंडेक्सेज हैं वो जारी हुए, उसमें कौन सा स्टेट, टॉप थ्री स्टेट कौन से हैं, लास्ट के थ्री स्टेट्स कौन से हैं। आरबीआई न्यूज़ में रहता है, आरबीआई के बारे में तो आपको सब कुछ पढ़ना है। Prime minister in news, prime minister किस कंट्री के दौरे पर गए, उन्होंने वहाँ पर क्या क्या लॉन्च किया, ये आपको जानना चाहिए। किस राज्य में गए, वहाँ पर उन्होंने क्या लॉन्च किया, कोई स्टैचू लॉन्च किया, कोई कॉन्फ्रेंस लॉन्च की, ये महत्वपूर्ण है। प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट भारत के, ये जब फॉरेन विजिट पर जाते हैं ये भी महत्वपूर्ण रहता है। अब मान लीजिए प्रेसिडेंट गए हैं बुर्किना फासो की विजिट पर गए हैं, तो आपको जरूर मान जानना चाहिए कि बुर्किना फासो के प्रेसिडेंट या फिर वहाँ के जो टॉप लीडर हैं वो कौन है, वहाँ की करेंसी क्या है, वहाँ की कंट्री क्या है, वहाँ की कैपिटल क्या है। ऐसे ही प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी कहीं पर गए किसी कॉन्फ्रेंस में, किस कंट्री में हो रही है वो, कैपिटल और करेंसी क्या है। बैंकिंग एमओयूज आपको पढ़ने हैं, किसी बैंक ने किसके साथ, किस इंश्योरेंस कंपनी के साथ जो है इंश्योरेंस किया है, बैंक इंश्योरेंस किया है, या फिर किस एनबीएफसी के साथ को लेंडिंग एग्रीमेंट साइन किया है। एक्विजिशन आपको देखना है, किसने किसको एक्वायर किया है, या कितने परसेंट स्टेक किसने लिए हैं, या फिर कितने परसेंट स्टेक किस कंपनी में किसने डाइवेस्ट किए हैं। ऑबिचुरी आपको देखनी है। अच्छा, किसी देश के राष्ट्रपति का निधन हो गया जो कि इनक्यूबेंट थे, वहाँ की करेंसी कैपिटल आपको देखनी है। दूसरा यह है कि कैबिनेट मिनिस्टर्स और उनके क्या क्या पोर्टफोलियो ये आपको देखना है। यूनियन गवर्नमेंट में जो यूनियन की हमारी गवर्नमेंट है उसमें जो कैबिनेट मिनिस्टर हैं उनका पोर्टफोलियो क्या है ये आपको देखना है। आने वाले विधानसभा चुनाव कौन से हैं, उस राज्य की सीट्स आपको देखने, लेजिस्लेटिव असेंबली की कौन सी सीट्स हैं। पहली बार भारत में क्या हुआ, पहली बार वर्ल्ड में क्या हुआ, ये आपको देखना है। वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट ब्रिज कहाँ पर खुला, भारत का लॉन्गेस्ट ब्रिज कहाँ पर खुला, ओपन हुआ, या फिर कौन भारत की पहली महिला बनी जिन्होंने इसमें इस इवेंट में ये वाला पदक जीता है। इस तरह की न्यूज़ महत्वपूर्ण रहेंगी। बजट आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा, बजट में पूरा नहीं पढ़ना है। अगर आप सर्च करेंगे Current Affairs Funda बजट तो आपको पूरा एमसीक्यू मिल जाएगा, वीडियो वो आप देख लीजिएगा, इनफ रहेगा आपके लिए।
आगे बात करें, आपको बैंकिंग और इकोनॉमिक्स से संबंधित एब्रीविएशंस देखने हैं, साथ ही टर्म्स रिलेटेड टू बिजनेस और मार्केट। बिजनेस और मार्केट से संबंधित जो टर्म्स होती हैं ये महत्वपूर्ण रहती है, जैसे minicorn, soonicorn, unicorn, decacorn, hectocorn, venture capitalist, accelerator, incubator. ये तो मैंने आपको काफ़ी अच्छे से बताया कि एक्सेलेटर और इंक्यूबेटर क्या होते हैं अपने डेली करंट अफेयर्स में। तो ये डेफिनेशन के रूप में पूछ लेते हैं, एक ना एक क्वेश्चन बन जाता है। और ये यूनिकॉर्न, डेकाकॉर्न, हेक्टाकॉर्न ये भी पूछ लिया जाता है। आगे अगर हम बात करें, बैंकिंग अवेयरनेस आपको पढ़नी है, ठीक है, बैंकिंग अवेयरनेस आपको ज़रूर पढ़नी है। जो जैसे सिंपल सिंपल टर्म जो होती है C R R, R R या फिर और भी जो टर्म्स होती हैं ये आपको पढ़नी है। बाकी अगर हम स्टैटिक पार्ट की बात करते हैं, स्टैटिक पार्ट में आपको monuments, temples, national parks, tiger reserves, G I tag, UNESCO world heritage sites, airports, lakes, capital and currency, ये सब पढ़ने हैं, ठीक है। अब देखिए, अगर आपको आपके पास काफ़ी टाइम है, ये Strategy के आप लास्ट में ही पढ़िएगा, अपने करंट अफेयर्स आप अप टू डेट रहिए, ये अभी मत पढ़िए, ये तभी जब एग्जाम होगा तभी पढ़िएगा। National park, tiger reserve, monuments पूछ ले जाते हैं, और GI tag, UNESCO world heritage site से संबंधित क्वेश्चन बन जाता है, एयरपोर्ट से कुछ क्वेश्चन बन जाता है, लेक्स, कैपिटल एंड करेंसी, तो ये ही पढ़ना होता है आपको स्टैटिक पार्ट में, यही यहीं से क्वेश्चन आपके बनते हैं। तो ये पूरा डिस्कशन मैंने आपको बताया है। कोई भी अगर आपका डाउट होगा तो करंट तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। बस ये याद रखिएगा कि करंट अफेयर्स आज से ही अपने पढ़िए, पिछले दो तीन महीने करंट अफेयर्स मंथली रिवाइज कर लीजिए अच्छे से, और बिल्कुल आज के समय में आ जाइए, आज से अपने डेली करंट अफेयर्स पढ़िए और आगे के लिए तैयार रहिए। साथ ही Current Affairs Funda ऐप को आप इंस्टॉल कर लीजिए गूगल प्ले स्टोर से, क्योंकि जो भी हमारा पीडीएफ मटेरियल है जिसमें हम आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ Strategy के प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी Current Affairs Funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे पीडीएफ को संबंधित तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर हमारे करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ, फेलो स्टूडेंट के साथ हमारे करंट अफेयर्स को शेयर जरूर करें। और आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद गाइस।